हेलो गाइस, आज मैं आपको EXPLAIN करने वाला हूँ The Kissing Booth का पार्ट थ्री। तो इससे पहले अगर आपने Kissing Booth का पार्ट वन और टू नहीं देखा है तो वो देख लीजिएगा, उसके बाद ये EXPLAIN वीडियो देखिएगा। The kissing booth part three movie की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ पे पार्ट टू खत्म हुआ था। अभी एल के पास दो ऑप्शन है, या तो वो अपने बॉयफ्रेंड नोवा को खुश करके हार्वर्ड कॉलेज में जाए, या फिर वो अपने बेस्ट फ्रेंड यानी कि ली को खुश करके ब्रेकली कॉलेज में जाए और अपना रूल ना तोड़े। एल के लिए दो ऑप्शन में से एक चूज करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था, लेकिन एल सभी प्रॉब्लम को साइड कर देती है और ली, नोवा और रेकेल के साथ घूमने चली जाती है। वो लोग बहुत ज़्यादा मस्ती और फन करते हैं, वो लोग बीच में जाते हैं, वो लोग कैंपेन करते हैं, सनसेट होता हुआ देखते हैं, सैन फ्रांसिस्को जाते हैं, बहुत सारे कॉन्सर्ट में हिस्सा लेते हैं। लेकिन बीच बीच में दोनों कॉलेज से कंफर्मेशन के लिए एल को कॉल आते हैं, लेकिन एल अभी भी कंफर्म नहीं थी, इसलिए एल कॉलेज से थोड़ा टाइम का मोहलत मांगती है। अभी एल अपने कॉलेज का खर्चा निकालने के लिए एक रेस्टोरेंट में काम करने लगती है। इधर ली ब्रेकली कॉलेज में जाने वाला होता है और उसकी गर्लफ्रेंड रेकेल दूसरे कॉलेज में जाने वाली होती है, इसलिए ली डिसाइड करता है कि जब भी हॉलीडे आएगा वो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ कहीं घूमने जाएगा और वो हॉलीडे उसकी गर्लफ्रेंड रिकेल के साथ ही मनाएगा। एक दिन डिनर करते टाइम ली के मॉम डैड ली को पूछते हैं कि वो लोग इस समर में क्या करने वाले हैं। उसके बाद ली कहता है कि वो लोग इस समर में बीच हाउस पे जाएंगे और वहाँ जाके थोड़ा टाइम स्पेंड करेंगे। उसके बाद ली के मॉम डैड उन्हें कहते हैं कि वो लोग इस साल बीच हाउस बेच देंगे। वो लोग कहते हैं कि बीच हाउस का एरिया रीडेवलप्ड होने वाला है, इसलिए उन लोगों को अभी बीच हाउस बेचना ही होगा। ये सुनकर ली और नोवा थोड़ा सा बुरा फील करते हैं और उन्हें अपना डिसीजन बदलने को कहते हैं, लेकिन बीच हाउस बेचना तो तय होता है। तभी थोड़ी देर बाद एल को एक कॉल आता है, वो वहां से उठती है और थोड़ा दूर चली जाती है। वो कॉल ब्रेकली कॉलेज से आया हुआ होता है। वो कहते हैं कि एल को अपना डिसीजन कल के अंदर देना होगा। इसके बाद ये सुनकर एल थोड़ा सा बुरा फील करने लगती है। घर पे एल के पापा जेनिंग उसे कहते हैं कि उनकी एक नई गर्लफ्रेंड है जिसका नाम लिंडा है और वो कल लिंडा के साथ डेट पे जाने वाले हैं। ये सुनकर एल थोड़ा सा बुरा फील करती है, लेकिन बाहर एक्सप्रेस नहीं करती है। अभी रिकेल, नोवा, ली और एल बीच हाउस पे जाते हैं। बचपन से नोवा, एल और ली ने यहीं पे समर बिताया हुआ होता है, इसलिए वो थोड़ा सा बुरा फील करते हैं क्योंकि ये बीच हाउस अभी सेल होने वाला है। एक रूम में एल को एक लंच बॉक्स के अंदर उनके बीच हाउस बकेट का लिस्ट मिलता है, जो कि उन लोगों ने कुछ साल पहले बनाया हुआ होता है, और उस लिस्ट में बहुत सारे क्रेजी विशेष होते हैं जो कि एल और ली एक साथ पूरा करेंगे, यही सोच के बनाया हुआ होता है कुछ साल पहले। ली और नोवा उनके पेरेंट्स को रिक्वेस्ट करते हैं कि वो लोग इस समर में यहीं पे बिताने वाले हैं। उसके बाद उनके पेरेंट्स भी मान जाते हैं। तभी थोड़ी देर बाद एल को एक कॉल आता है, वो कॉल होता है ब्रोकली कॉलेज से। फिर एल नोवा से जाके कहती है कि वो उसके साथ हार्वर्ड जाने वाली है। ये बात सुनकर ली थोड़ा सा गुस्सा हो जाता है और वो थोड़ा सा बुरा फील करने लगता है क्योंकि रूल नंबर 19 के हिसाब से वो दोनों एक ही कॉलेज में जाने वाले होते हैं। लेकिन एल डिसाइड करती है कि वो हार्वर्ड कॉलेज में जाएगी। अभी एल ली को मनाने लगती है। वो कहती है कि वो हर रोज ली को कॉल करेगी और फोन में बात करेगी और वो लोग हॉलीडे में बहुत सारा एंजॉय करेंगे। लेकिन ली कहता है कि वो डिसाइड कर चुका है कि वो रिकेल के साथ हॉलीडे मनाएगा। इसके बाद ली रोने लगता है। ली का हाल देख के एल भी बहुत बुरा फील करती है। फिर एल ली को कहती है कि वो लोग जाने से पहले बकेट लिस्ट के सारे विश लिस्ट पूरी करेंगे और वो दोनों मिलकर खूब सारा एंजॉय भी करेंगे। इसके बाद ली भी मान जाता है और वो दोनों गले लगाते हैं। अभी वो चारों बीच हाउस में आ जाते हैं। उसके बाद वहाँ पे बहुत सारा बहुत सारा एंजॉय करने लगती है।
रात को वो सभी लोग अपने दोस्तों को बुलाते हैं और वहाँ पे पार्टी करने लगते हैं। वहाँ पे ओएमजी गर्ल भी आती है। उसके बाद उस पार्टी में टोपिन के साथ उसका पड़ोसी ऑस्टिन भी आता है, जो कि ब्रोकली कॉलेज में पढ़ता था। इसलिए ऑस्टिन और ली घुल मिल जाते हैं और वो दोनों बहुत सारी बातें करने लगते हैं। एल ऑस्टिन और ली को ज़्यादा कनेक्ट होता हुआ देखकर थोड़ा जेलस भी होती है। दूसरे दिन से ली और एली अपने बकेट विश लिस्ट पूरा करने लगते हैं। उनके लिस्ट में बहुत सारे क्रेजी और फन टास्क होते हैं, जैसे कि sumo wrestling, sky diving, win a pie eating challenge, swim with shark और भी बहुत सारे टास्क। एक दिन रेस्टोरेंट में एल की मुलाकात होती है मार्को से। मार्को वहाँ पे अपनी फैमिली के साथ लंच करने आया हुआ होता है। उसके बाद एल और मार्को बातचीत करते हैं और मार्को कहता है कि वो यहीं के वाटर पार्क में काम करने लगा है। नोवा अपनी दोस्त क्लोरी को बीच हाउस पे इन्वाइट कर लेता है। उसके बाद रात को नोवा एल से कहता है कि क्लोरी भी यहाँ पे आने वाली है। तभी एल भी कहती है कि वो आज मार्को से मिली और मार्को यहाँ के वाटर पार्क में काम करता है। ये सुनकर नोवा का मुंह लटक जाता है और वो थोड़ा सा नाराज होने लगता है। तभी एल कहती है कि इसमें सीरियस होने वाली कोई भी बात नहीं है, उसे भी क्लोरी से कोई भी दिक्कत नहीं है। इसके बाद नोवा कहता है कि दिक्कत होने वाली कोई भी बात ही नहीं आती है, क्योंकि उसने कभी भी क्लोरी को किस नहीं किया है। एल और ली नोवा से उनकी एक बकेट लिस्ट पूरा करने के लिए हेल्प मांगते हैं, लेकिन नोवा राजी नहीं होता है। उसके बाद रेस्टोरेंट में एल की मुलाकात होती है मार्को से और एल मार्को से उनकी एक बकेट लिस्ट पूरा करने के लिए हेल्प मांगता है और मार्को राजी हो जाता है। रात को घर पे एल की मुलाकात होती है लिंडा से। वो लिंडा से बातचीत करती है, लेकिन वो लिंडा से थोड़ी बहुत चिढ़ती है, लेकिन बाहर एक्सप्रेस नहीं करती है। बीच हाउस में क्लोरी आ चुकी थी, इसलिए ली क्लोरी से मिलने के लिए जाती है। दूसरे दिन विश लिस्ट पूरा करने के लिए ली और एली उसी वाटर पार्क में जाते हैं। वहाँ पे नोवा भी होता है, वहाँ मार्को भी होता है, जो कि एल और ली की बकेट लिस्ट पूरा करने के लिए मदद कर रहा होता है। उसके बाद नोवा मार्को को देखकर थोड़ा सा जेलस हो जाता है। एल और ली की विश होती है कि वो लोग एक छोटे से कार में रेसिंग करें और उनके साथ बहुत सारे उनके फ्रेंड्स भी ज्वाइन होते हैं। मार्को को देखकर नोवा भी उस रेसिंग में ज्वाइन हो जाता है और उसके बाद वो रेसिंग बहुत ज़्यादा तगड़ी और इंटेंस वाली हो जाती है। रेसिंग में नोवा और मार्को एक दूसरे की कार को टक्कर मारने लगते हैं। एंड में मार्को रेसिंग जीत जाता है और एक इंच से नोवा रेसिंग हार जाता है। रेसिंग के बाद मार्को नोवा से हाथ मिलाने जाता है, लेकिन नोवा उसे इग्नोर कर देता है। दरअसल नोवा को मार्को पसंद नहीं था और उसे लगता था कि मार्को एल के पास जाना चाहता था, इसीलिए वो मार्को से बहुत ज़्यादा चिढ़ता था। दूसरे दिन रेस्टोरेंट में ली एल को कहता है कि वो आज रात एक बकेट लिस्ट पूरी करने वाले हैं, इसीलिए वो आज रात को टाइम पे आ जाए। उसके बाद एल बीच हाउस पे जाती है और वहाँ पे देखती है कि नोवा ने उसके लिए कैंडल लाइट डिनर तैयार किया है और वो चारों तरफ बहुत ज़्यादा अच्छा डेकोरेशन भी किया है। लेकिन एल चाहकर भी नोवा के पास रुक नहीं पाती है और होटल की तरफ चली जाती है बकेट लिस्ट पूरी करने के लिए। ये देखकर नोवा थोड़ा सा बुरा फील करने लगता है। अभी नोवा और एल का रिलेशन थोड़ा सा बिखरने लगता है। रेस्टोरेंट में एल मार्को से मिलती है और उसके और नोवा के बीच में जो भी हो रहा है वो सारी बातें बताती है। मार्को उसे संभालता है और कहता है कि एल नोवा से भी ज़्यादा बेहतर डिजर्व करती है। क्लोरी की बात मानकर नोवा रात को रेस्टोरेंट में जाता है और एल को सॉरी कहता है और दोनों किस करने लगते हैं और नोवा एल को किस करता हुआ मार्को देख लेता है और थोड़ा सा बुरा फील करने लगता है। फोर्थ जुलाई के दिन पर बीच पे सभी दोस्त पार्टी कर रहे होते हैं। वहाँ पे मार्को भी आ जाता है। मार्को को देखकर नोवा थोड़ा सा गुस्सा हो जाता है। अभी वहाँ पे वॉलीबॉल खेल स्टार्ट होता है।
नोवा और मार्को एक दूसरे की ऑपोजिट टीम में होते हैं। नोवा वॉलीबॉल को किल करता है और वो जाके मार्को के मुंह में लग जाता है। उसके बाद नोवा की टीम मैच जीत जाती है। मार्को जाते टाइम नोवा को गाली दे देता है। उसके बाद नोवा मार्को के पास आता है और कहता है कि यहाँ पे जितने भी लोग हैं वो सभी लोग जानते हैं कि मार्को एल के पीछे पड़ा हुआ है। मार्को थोड़ा सा गुस्सा हो जाता है और नोवा के मुंह में मुक्का मार देता है। उसके बाद नोवा भी गुस्सा हो जाता है, लेकिन वो अपने आप को संभालता है और वो मार्को के ऊपर अटैक नहीं करता है और कुछ ना कहते हुए वहाँ से चला जाता है। अभी नोवा एल को कहता है कि वो चाहता था कि उन दोनों के बीच में कोई ना आए, लेकिन एल की वजह से मार्को उन दोनों के बीच में आ ही गया। उसके बाद नोवा वहाँ से चला जाता है। थोड़ी देर बाद मार्को एल के पास आता है और कहता है कि नोवा की बात सच है, वो सच में एल को चाहने लगा है और वो एल को प्यार करता है। उसके बाद एल थोड़ा सा गुस्सा हो जाती है और मार्को को यहाँ से चली जाने को बोलती है। रात को गेम खेलते टाइम एल बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वो लिंडा को बहुत ज़्यादा इंसल्ट कर देती है और वो कहती है कि वो लिंडा को ज़रा सा भी पसंद नहीं करती है और वहाँ से उठ के चली जाती है। एल के पापा एल को समझाने जाते हैं, लेकिन एल अपने पापा को बहुत ज़्यादा बुरा भला कह देती है और वो अपने पापा को सेल्फिश भी कह देती है, जिससे जेनिंग यानी कि एल के पापा बहुत ज़्यादा हर्ट हो जाते हैं। नोवा और एल को ना मिले बहुत दिन हो जाते हैं। उसके बाद एल नोवा से मिलने चली जाती है। नोवा कहता है कि उन दोनों ने बहुत ज़्यादा कोशिश किया रिलेशन को ठीक करने में, लेकिन कुछ भी ठीक नहीं हुआ, इसलिए उन दोनों को अब अलग हो जाना चाहिए। ये सुनकर एल बहुत ज़्यादा रोने लगती है और वो कहती है कि रिलेशन उन दोनों को एंड नहीं करना चाहिए। लेकिन थोड़ी देर बाद उन दोनों के बीच में झगड़ा हो जाता है और उनके बीच में रिलेशन खत्म हो जाता है। डीडीएम मशीन सेल होने वाला था, लेकिन वो सेल होने से पहले एल और ली ने डिसाइड किया था कि वो लोग आखिरी बार डीडीएम मशीन में डांस करेंगे, लेकिन डीडीएम मशीन सेल हो जाता है और एल को आने में थोड़ी सी देर हो जाती है। इसके लिए ली बहुत ज़्यादा गुस्सा और नाराज़ हो जाता है। बातों बातों में उन दोनों के बीच में बहुत बड़ा झगड़ा हो जाता है। अभी एल का रिश्ता नोवा और ली से बहुत ज़्यादा खराब हो चुका है, इसलिए एल बहुत ज़्यादा बुरा फील करने लगती है। एल से मिलने ली की माँ आती है और एल को थोड़ा सा हौसला देती है और कहती है कि उसे वही काम करना चाहिए जो कि उसे खुद पसंद हो। इधर एल और नोवा की ब्रेकअप की खबर रेकेल ली को सुनाती है और वो कहती है कि उन दोनों ने बहुत ज़्यादा ट्राई किया, लेकिन उन दोनों के बीच में कुछ भी सही नहीं हुआ। रकेल कहती है कि वो और ली भी अब लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन में जाने वाले हैं और नोवा और ली को देखकर उसको डर लगने लगा है, इसीलिए अब वो ली से ब्रेकअप मांगती है। उसके बाद ली कहता है कि वो रकेल से बहुत ज़्यादा प्यार करता है और रकेल भी कहती है कि वो ली से बहुत ज़्यादा प्यार करती है, लेकिन उन दोनों के बीच में भी अभी ब्रेकअप हो जाता है। अभी एल अपने पापा के पास जाती है और सॉरी कहती है। उसके बाद एल लिंडा के पास जाती है और उस दिन जो भी है उसके लिए माफ़ी मांगती है और लिंडा भी एल को माफ़ कर देती है। मार्को भी एल से आके मिलता है और जो कुछ भी हुआ उसके लिए सॉरी बोलता है। उसके बाद मार्को कहता है कि वो अभी न्यूयॉर्क जाने वाला है, इसलिए वो एल से आखिरी बार मिलने आया है। अभी एल अपने दोस्त ली के पास जाती है और उन दोनों के बीच में जो भी हुआ उसके लिए माफ़ी मांगती है।
उसके बाद एल कहती है कि वो अभी गेमिंग डिज़ाइन करने वाली है, ना तो वो हार्वर्ड जाने वाली है, ना तो वो ब्रॉकली जाने वाली है, वो गेमिंग डिज़ाइन करने वाली है। ली अपने हायर स्टडी के लिए ब्रेकली जाने वाला होता है, इसीलिए एल ली से आके मिलती है और वो दोनों बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं। उसके बाद ली वहाँ से चला जाता है। अभी एल नोवा से जाके मिलती है। नोवा उसे सॉरी कहता है कि उन दोनों के बीच में कुछ भी चीज़ें सही नहीं हुई। उसके बाद नोवा भी हार्वर्ड चला जाता है। उसके बाद एल अपने घर में आती है और देखती है कि ली ने उसके लिए एक डीडीएम मशीन गिफ्ट करके भेजा है। वो देखकर एल बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। अभी एल गेमिंग डिज़ाइन कंपनी में अपना इंटरव्यू देती है और वो सिलेक्ट भी हो जाती है। इधर ली की माँ डिसाइड करती है कि वो अभी बीच हाउस नहीं बेचेगी क्योंकि यहाँ पे उन लोगों की बहुत ज़्यादा यादें जुड़ी हुई है। अभी छः साल बीत जाते हैं, इतने सालों में ली और एल एक दूसरे से कनेक्टेड थे। ली और रैकेल के बीच में भी पेचअप हो चुका है और वो दोनों अभी एक साथ है। राकेल, ली और एल कॉलेज के कार्निवल में घूम रहे होते हैं और वो देखते हैं कि अभी भी Kissing booth उनके जूनियर्स कंटिन्यू कर रहे हैं। वो देखकर वो तीनों बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और अपने ओल्ड एज याद करने लगते हैं। तभी एल की मुलाकात छः साल बाद वहाँ पे नोवा से होती है। एल नोवा को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और नोवा भी बहुत ज़्यादा खुश होता है। अभी एल और नोवा बातें करने लगते हैं। नोवा को दो जगह से जॉब का ऑफ़र आया हुआ होता है और एल भी अभी गेमिंग डिज़ाइन कर रही होती है। उसके बाद नोवा कहता है कि वो कल न्यूयॉर्क जाने वाला है, इसलिए उसे अभी निकलना होगा। इसके बाद नोवा वहाँ से चला जाता है, लेकिन एंड में हम देखते हैं कि नोवा एल की तरफ़ देखता है और वो अपना हाथ दिखाता है और इसी के साथ मूवी भी खत्म हो जाती है। हमें एंडिंग देखकर पता चलता है कि एल और नोवा इतने सालों से एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं थे, लेकिन अब भी वो दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं। तो गाइस ऐसे ही वीडियो हमारे चैनल में आती रहेंगी, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। ये वीडियो अगर आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा इस मूवी के और वीडियो के बारे में, और ऐसे वीडियो देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।